आजबु चर्चमा निये मन ध्यान बिधी मैं ले दिने ध्यान बिधी की हो एक जना मित्रले मलाई तपाईले नहीं दिने ध्यान बिधी की हो त्यों बताई दिनुस एही जिग्यां सा शुरूप इहां मानी सरू इस्तो बड़काव मा छन इहां जिवित गुरू जिवित इसोर छादापनी उसको पछी अनुयाई बनेरा अंधो बनेरा लागने जुन संस्कार छ यो अती खतरनाक छ अती घातक छ एही कारण कोही बनी ब्यक्ती जागरियित बना सके बुद्ध तीन हजार बर्ष पहिले गाउं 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 जी बताए खोई अहीले सुमाई एक जानाब पेक्ती बुद्ध बनेको यो ताहां लाए था छाई ये शरी कोही बनी बनी देए आफे जाकरियित बननु पर्ष आपनो बाटो आफे तयार गननु पर्ष तब मात्रे ओ गुरु बन्च एदी गुरु बन्च उलायक छाई ना सिस्षे नहीं रहेरा तकेबल त्यो ध्यान को गहिराई शम्मा मात्र गहिराई बांसनी हो भने तकेही होई ना अनुयाई भायरा यो अंधो न भायरा गुरु को उपयोग गरेरा पनी हामी तेस अरको लोग समध जाना सक्छों तेस संत्यान को गहिराई समध जाना सक्छों यो भावतिक भायवने ते अभावतिक ते अलोकिक ताको अनभावगारना सक्छों ते मक्छे मक्ती ते समाधी त तर इस्थ ओर मौनिस्थ तेही इस्थ्थ शम systुकव बिकास को लागी रथ। इस्थ्थ बनी सके पचि उसको जुन भमिका हुँच ूज जो गुरू बंच, उज ज़ जो ज्ञ்यानी बंच यो इस्थिती पाउनो को लागी, यो इस्थर पाउनो को लागी चाई, वो आफै, आफनो बाटो, आफै तयार गर्न पने हुँँछ, उसले गुरुलाई उपयोग गर्न सक्ष, तर्याई एउटाको अंदभक्त भायर होई दे, उसले अनेकं गुरुका, अनेकं बिदी हरुल यह न सक्ष, जान न सक्ष, एसले जानेरा, आफनो आफै तयार गर्न सक्ष, एस अनुरुपने, तर्याई एक को पछी अनुयाई बनेरा लागेरा, वो गुरु बनन सक्ष दैर, अरुलाई शिकाउनो आफनो अचाडी गुरु राखेरा, गुरुको भेश लाएरा, जुन गुरु अहिले पर्तेश से शरीर माँ छाहिना रा उसे ही को संप्रदाय फाइलाउने को लागी जास्ते ही इह धर्म संप्रदाय को पागल खाना जास्ते ही कोही पनी बेक्ति ये शरी गुरु बना हो दहीना रा तियो गुरु होईने ये दी कोही बने को छा बने पनी तियो गुरु को सानिध्धेमा जादा मात्र उसले दियेको भेश उसले दियेको मंत्र उसले दियेको माला तो किके लाओने हो लाओना पाईयो रा उसके सानिध्धेमा रहे रा ते अलोगिक इस्थिति पने अनुभाब गर्ना पाईयो तर उजिवित अवस्तामा चाहिना पने उसल बाट अही बनावने हो पहिला यो अनुयाई यो संप्रदाई क्ता बाट जटकार रती में बाहिर आउनु परो या पर्तेच्छे गुरुको स्वरण मा जानु परो ये दोई उपाय नत्र अनुयाई बने र फेरी संप्रदाई मा लागनु भायना जो जिवित इस्वर चाहिना उसको संप्रदाई मा जानु भायना उसको भेश लाउनु भायना यो बड़ी खतरनाक हुन्च ये स्पाड कहिलेपने मुक्ति मिल लेना तिमले तियो माला फालनाई परचा तियो भेश फालनाई परचा एदी ऊद इस्वर जिवित चाहिना बने अब उसले एक मित्र को जिग्यां सार्ध तपाई को नई ध्यान चाहि Glai येहां हैमि अनेकों ध्यान अनेकों बेक्ति संगत जोड़े रहर शों बुद्ध लाई जोड़े रहर ने बेक्ति ले बिपस्चना ध्यान बनला ओशोलाई जोडे रहे हैने ले सक्रिय ध्यान बनला फेरी कोही मा सिवा भग्त हुँ एस्तो ध्यान गानु परच बनला कोही हट योगी हुँ मा बनला एसरी ध्यान गानु परच बनला फेरी कोही कृष्णाले अध्याय छामा एसरी ध्यान गर्णु पर छा बन भायको छा एसरी ध्यान गर्णु पर छा बन लाया फेरी कोहिले सद्गुरु लाई बन लाया फेरी कोहिले रवी संकर लाया बन लाया फेरी कोहिले डाक्टर योगी विकाशन अन्द बन लाया जो भने भने एदी कोई जिवीत छबने या को सराण मा गार ध्यान गर्ने हो भने उस्यले भने गर्न परे एदिये हामी जिवित इसोर को स्वारण मा छैनाऊं रो एस आयाम तर्फ उन्मुख छाऊं भने अब हामीले सबैलाई उपयोगार्ण पर्छा अपर्त चेरुपमा रा अपनों बाटों आपाई बनाऊन पर्छा इद्वी कुरालाई हामीले ध्यान देन पर इसो हो बने लठिक छा माईले अपने बिधी दिन छो माईले हरे एक बेगतिलाई एक बेगतिलाई लाख बिधी दिना सक्छो फिर उसले कुंचाई बिधी अपने अन annatकुल छा उसले अपै अपनाऊन पर्छे फिर यहां अनेकाऊन लाखाऊन अपर्त चेरुपमा अपनाऊन सक्छीन इनलाई पने अपनाऊन सक्छे तैपने मेरे नाममा समग्रमा सारभोत्रुपमा सारामसमा एऊटा बिधी दिनू परे भने मेरो बिधी हो बिधी को नाम तमा भन दिना तर बिधी भन छू फिर बिधी को नाम दिये भने एही नाम मा बाधिन जत मा अहिले काम देन छो बिधी को नाम मेरो जिबन को अंतकाल में देंगुला फिर यो बंधन न बनुस मा यो चाहन ना कि मेरो पची कोही संप्रदाय बनुस मेरो कोही अनुयाई बनुस मेरो समत्चे आयरा मेरो सानिध्धेमा आयरा हो मेरो मित्र einen इसलाए जानननी हो गुरु को हो जानने परे। और उसको उपयोग गानु परे। उसलाई अपनावनु परे। अरुक हे गानु पर देने गुरु। गुरु एक उपाये हो बस। मिरु सारम सको एउटामात्रै जुन बिधी तिमलाई चाहिन चर रत्य उपयोग गान चाहन चरु बने। सबै लाई उपयोग हो न सकने। शरीर कुत्तलमा शरीरलाई शरीरमा कमपन लेऊन। मन विचारलाई एही कमपन द्वारा इस्खलीत गर्न। शरीरमा कमपन लेऊन। एही कमपन द्वारा मन विचारलाई इस्खलीत गर्न। आत्ममा आपनो विजारपन, अन्तसमा आपनो विजारपन गर्न। आपनो सो सत्ता स्वेम को बिजार पन गर्णु श्वेम लाई अन्तस्मा बिजार पन गर्णु राई यही बीज यो सारीरिक रुप मां कम्पीद भायरा मन बिचार इस्खलीद भायरा जुन है मिले गर्भ धाराण गर्यों अन्तस्मा तेश गर्भ लाई के गर्णु पर्छा त्यों आमा भुबा को भुमिका जो हुन्छ गर्भमा बच्चा भाय पची तेही भुमिका द्वारा तेसलाई सम्रचन गरेर तेसलाई जन्म दियर अंतस्मा पनी हुरकाएर बाहिर पनी हुरकाएर अनिहामी ध्यानम उत्र नसक्छों गईर ध्यानमा जाना सक्छों ध्यान ग्यान पाूना सक्छों गर्भमा बट ही राई पची ग्यान अमें गर्ममें रहना ध्यान अनि इस वाची यू आयाम शुरू हुँँचा मानिश तेही सुर समको विकास पर गिरिया शुरू हुँचा मेरो ध्यान पर गिरिया यू हो अजन देते ने